Hi, my name is Ashish Parashar, welcome to Magnet Brain. बेटा आज की क्लास में हम लोग पढ़ने वाले हैं एक back cross and another one is reciprocal cross. Clear है ना? ये दोनों क्रॉस आज, आज की क्लास में हम लोग कवर करने वाले हैं। स्टार्ट करते हैं back cross से। back cross की अगर मैं बात करूं, when a <coughs> F1 individual, जब भी कोई एक F1 individual जो है is crossed with either of their parents. अब देखो बहुत ध्यान से सुनना, बहुत इजी है ये चीज। आपको दिमाग में जो एक बेस बना के चलना है वो ये बना के चलना है, जो हमने ये क्रॉस करवाया था ना स्टार्टिंग में ही एकदम, जहां हमने इनको पेरेंट लिया था, है ना, और पेरेंट लेने के बाद हमने इनको क्रॉस करवाया था तो एक ये आया था, this is F1, अभी जस्ट मोनोहाइब्रिड क्रॉस में हमने करवाया था। इसको आप बेस मान के चलो और जितनी भी डेफिनेशन है, जितनी भी चीजें हैं, सब इसी बेस्ड हैं। फॉर एग्जांपल, जैसे कि अगर मैं बात करूं, जब F1 individual, यानी कि इसकी बात हो रही है, जब F1 individual is crossed with either of the parent, या तो इससे करवा लो या तो इससे क्रॉस करवा लो। अब देखो ध्यान से, अगर मान लो मैंने F1 को इसको इनसे क्रॉस करवाया, इसको, क्लियर है ना, तो इसको मैं आउट क्रॉस बोलूंगा, और अगर मैंने इससे क्रॉस करवाया तो मैं बोलूंगा टेस्ट क्रॉस। ये चीज समझ आई ना? यहां पे बोलूंगा आउट क्रॉस और यहां पे बोलूंगा टेस्ट क्रॉस। आगे पढ़ते हैं इसको, अब देखो बेस यही समझना। आगे पढ़ते हैं आउट क्रॉस। आउट क्रॉस का मतलब क्या होगा? When a individual is crossed with, अब कौन सा इंडिविजुअल? F1, ठीक है ना। तो when a F1 individual is crossed with dominant parent, dominant parent, जब भी एक F1 individual dominant parent से हम क्रॉस कराएंगे उसे हम आउट क्रॉस का नाम देंगे। क्लियर है ना? अगला, अब ये जो ऑब्टेन होगा, जैसे कि मान लीजिए अब इनने बोला हमने क्रॉस करवाई दिया, ठीक है ना, तो जब हम क्रॉस करवाएंगे तो बेटा आपको भी पता है एक टी ये बड़ा वाला बनेगा और एक बड़ा वाला टी और एक छोटा टी बनेगा, तो जो इंडिविजुअल्स ऑब्टेन होंगे वो ये होंगे, जो F2 बनेगा ये, ये उनका जीनोटाइप बनेगा। आप करके देख लेना, यही आंसर आएगा। ये भी टॉल है, ये भी टॉल है, इसीलिए तो लिखा गया है कि the obtained generation, यानी कि जो ऑब्टेन्ड होगा F2 हमें इस क्रॉस से, ऑल पोजेस डोमिनेंट कैरेक्टर, सब में डोमिनेंट कैरेक्टर्स होंगे। ये चीज समझ आई ना? तो हमने क्या पढ़ा, हमने ये पढ़ा कि एक बेसिक सा हमने क्रॉस देखा था, when F1 generation is crossed with parent, diagram ज्यादा फोकस करना, थ्योरी पे फोकस मत करना, डायग्राम ही आपको पेपर में याद आएगा, थ्योरी तो हवा हो जाएगी। तो F1 को हमने डोमिनेंट के साथ क्रॉस करवाया, इसको आउट क्रॉस बोला, हमने एक बार करके भी देखा, हमने जो पाया एक कैपिटल टी कैपिटल टी और एक कैपिटल टी और स्मॉल टी, ये एफ टू में बनेगा। दोनों के दोनों डोमिनेंट कैरेक्टर्स वाले हैं। क्लियर है ना? तो ये चीज है। इसके बाद <coughs> नेक्स्ट वन हम पढ़ते हैं, next one is test cross. अगला वाला क्या है? टेस्ट क्रॉस है। तो बेटा ऑब्वियस सी बात है, टेस्ट क्रॉस की अगर मैं बात कर रहा हूं तो यहां पे मैंने देखा है कि जो एफ वन इंडिविजुअल है ये वाला is crossed with recessive parent. किसके साथ क्रॉस किया गया है? रिसेसिव पेरेंट के साथ। ये देखो, ये जो एफ वन है इसको रिसेसिव पेरेंट के साथ क्रॉस किया गया और इसी को हमने टेस्ट क्रॉस बोला है। तो क्या डेफिनेशन होगी इसकी? डेफिनेशन होगी when F one progeny is crossed with recessive parent. अब ये जो टेस्ट क्रॉस है अल्ट्रा इंपॉर्टेंट है, फाइव स्टार लगा लो, टेन स्टार लगा लो, अल्ट्रा इंपॉर्टेंट है। इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि इसको मैं अगली क्लास में डिटेल में कवर करूंगा। क्लियर है ना? आगे पढ़ते हैं हम लोग Reciprocal Cross. ठीक है, रेसिप्रोकल, रेसिप्रोकल शब्द से ही हमको क्लियर हो रहा है कि यहां पे कुछ तो हम उल्टा पुल्टा करने वाले हैं। तो जनरली Reciprocal Cross में क्या उल्टा होता है? यहां पे sex of parent is reversed. Sex of parent reverse का क्या मतलब है कि एक बार जिसको हमने पहले मेल लिया था, अगली बार हम उसको एज अ फीमेल कंसीडर करेंगे। अब हमको क्या जरूरत पड़ गई इस तरह की हरकत करने की, ध्यान से समझना। देखो पहले हम टेस्ट क्रॉस, सॉरी पहले हम Reciprocal Cross को समझ लेते हैं। यहां पे देखो हमने एक कैपिटल टी कैपिटल टी मेल लिया, ठीक है, और यहां पे स्मॉल टी यानी कि रिसेसिव वाला हमने फीमेल लिया, दोनों क्रॉस करवाया, ऑल टॉल प्लांट्स, क्लियर है ना, इस टाइप का। अगले क्रॉस में अब बहुत ध्यान से देखना, इसको हमने मेल लिया है डोमिनेंट वाले को, अगले क्रॉस में हमने फीमेल को डोमिनेंट लिया है, दिख रहा है ना। तो रेसिप्रोकल चेंज हो गया ना, जो मेल का अब था उसको हम अगली बार में रिसेसिव ले रहे हैं। तो ऐसे ही जब हम सेक्स चेंज कर देते हैं, रिवर्स कर देते हैं, इसी को हम Reciprocal Cross बोलते हैं। अगला सवाल, सर हम ऐसा कर क्यों रहे हैं? इसीलिए कर रहे हैं क्योंकि कुछ ऐसे कैरेक्टर होते हैं जो मदर ट्रांसफर करती है, कुछ ऐसी चीजें होती हैं जो साइटोप्लाज्म में से ट्रांसफर होती है, और उन्हीं को हम बेटर समझने के लिए इस तरह का क्रॉस करते हैं। क्लियर है ना? तो Reciprocal Cross क्या है? Character controlled by karyogenes, another important word, are not affected, यानी कि कैरियोजीन्स जिसे कंट्रोल करेंगे कैरेक्टर को वो अफेक्ट नहीं होगा। देखो सवाल ये है, व्हाट इज कैरियोजीन्स, है ना। देखो कैरियो शब्द का मतलब होता है न्यूक्लियस, ठीक है ना। इसका एक छोटा सा डायग्राम अपन बनाते हैं, बहुत सिंपल है, लॉजिकल है, एक बार में समझ आएगा। ये सेल है, ठीक है, ये सेल, अब ये आपका न्यूक्लियस है, थोड़ा और बड़ा बनाते हैं, देखो न्यूक्लियस जानबूझ के मैं थोड़ा बड़ा बनाना चाहता हूं, ये देखो, ये चीज समझ आई ना। कैरियो जीन्स, कैरियो शब्द जो निकल के आया है, इट मींस न्यूक्लियस। कैरियो शब्द का मतलब ही होता है न्यूक्लियस। तो वो डीएनए और वो जीन्स जो न्यूक्लियस के अंदर हैं उनमें कोई फर्क नहीं आएगा, कैरियो जीन्स के Inheritance में कोई फर्क नहीं आएगा, लेकिन जो जीन्स साइटोप्लाज्म में पड़े हैं उनमें Inheritance में फर्क आ जाएगा। क्लियर है ना, ऐसा होता है। तो ये चीज आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगी। न्यूक्लियस में चेंज इसलिए नहीं आता है क्योंकि ये न्यूक्लियस का है और जो एग और स्पर्म का न्यूक्लियस होगा वो आपस में फ्यूज होता है, तो वो तो उसमें कोई दिक्कत नहीं आने वाली। साइटोप्लाज्म जो है वो वेरी कर जाता है। क्लियर है ना। एक और ऐसी थीसिस आई थी, स्टोरी आई थी, जहां पे ऐसा माना गया था कि जो मेल न्यूक्लियस है वो बड़ा होता है, क्लियर है ना, और फीमेल न्यूक्लियस कम होता है और साइटोप्लाज्म ज्यादा होता है। तो अब इससे हमको क्या पता चलेगा, वो Inheritance, वो जीन्स का Inheritance जो साइटोप्लाज्म से हो रहा है या मैटरनल हो रहा है, तो उन पे क्या-क्या फर्क आता है। क्लियर है ना। ये देखो, evaluate maternal inheritance and cytoplasmic inheritance. बाकी इतना पूरा आपका कवर हो गया है। इसमें बाकी जो साइटोप्लाज्मिक हैं रिजल्ट्स अफेक्ट हो जाएंगे, ये सारी चीजें कवर हो चुकी हैं। इसके अलावा अगर आगे हम देखेंगे टेस्ट क्रॉस की बात करेंगे तो अगले वीडियो में हम लोग टेस्ट क्रॉस काफी ज्यादा डिटेल में और अच्छे से समझेंगे, और बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है टेस्ट क्रॉस, इसलिए पूरा ध्यान से सुनना। अगर ये वीडियो आपको समझ में आया है तो इसको लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.